अस्सलाम वालेकुम ladies and gentleman, welcome to business school. Munzir Waqas एक दफ़ा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। ईद का दूसरा दिन आपका मुबारक हो। कैसे गुजर रही है आपकी ईद? आ, तो खैर आज हम जो बिज़नेस डिस्कस करने जा रहे हैं ये मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत ज़्यादा लोगों ने कमेंट्स किए थे, काफ़ी अरसे से आ रही थी रिक्वेस्ट इस पर कि वीडियो बना दें, वीडियो बना दें, तो मैंने कहा चलें आज बना ही देता हूँ। हम बात करने जा रहे हैं आज Potato spiral business के बारे में। Potato spiral क्या होता है? <clears throat> ये एक तरह से चिप्स की एक नई किस्म आप कह सकते हैं। आलू के स्पाइरल से बने होते हैं, उनको आपने देना होता है बना के। ये मशीन से बनते हैं। मशीन कहाँ से मिलती है, कितने की मिलती है, वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। मार्केट्स कराची की, लाहौर की, सारी मैं डिस्कस कर दूंगा आपको। इस पर बहुत ज़्यादा मैंने कोशिश की है कि कहाँ से मिलेगी, कहाँ से मिलेगी, और आखिरकार मुझे इसके मार्केट्स का पता चल गया, तो मैंने कहा चलें आज आपके साथ शेयर कर दूँ। तो इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा और इसमें पोटेंशियल कितनी है। पोटेंशियल इसमें बहुत ज़्यादा है। आजकल स्पाइरल बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। Potato spiral नई चीज़ है Pakistan में, इतनी नई भी नहीं है लेकिन फिर भी नहीं है, तो लोग बहुत ज़्यादा इसको यूज़ कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सेल हो रही है इसकी। तो टाइम है अभी, आप इसमें आ सकते हैं और प्रॉफिटेबल बिज़नेस हो सकता है आपके लिए। अच्छा, तो इसमें सबसे पहले आपको एक ठेला, रेड़ी या स्टॉल चाहिए होगा, जो कि आपका आठ से दस हज़ार रुपये में आसानी के साथ बन जाएगा। ठीक है, अब आप पे डिपेंड करता है, आप इससे महंगा भी बनवाना चाहें तो बनवा सकते हैं, सस्ता बनवाना चाहें तो सस्ता बनवा लें। उसके लिए आपको अलावा एक उसके अलावा आपको चाहिए होगा एक अदद गैस वाला सिलेंडर। ठीक है, वो जो सिलेंडर खाली है पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये में आपको सिलेंडर मिल जाएगा, दो हज़ार में भी मिल जाएगा। आप पे डिपेंड करता है आप कितने के जीज़ वाला लेना चाहते हैं, उसी हिसाब से आप उसमें गैस फिल करवा लें। इस वक्त एक सौ पाँच रुपये I think gas का रेट चल रहा है, एल पी जी जो है। तो आप दो किलो भरवा लें, चार किलो, पाँच किलो, स्टार्ट में आप जितना बजट अफोर्ड कर सकें उस हिसाब से आप उसमें फिल करवा सकते हैं एल पी जी। उसके अलावा आप दो हज़ार रुपये के बर्तन लगा लें। उसके अलावा आपको चाहिए होगा ऑयल, तो आप दो चार किलो ऑयल ले लें, पाँच सौ का ऑयल लगा लेते हैं हम यहाँ पे। और बस मशीन, स्पाइरल बनाने वाली मशीन, स्पाइरल बनाने वाली मशीन जो है ये इसके डिफरेंट रेट्स हैं, साइज़ के हिसाब से होते हैं, उसकी शेप्स भी डिफरेंट होती हैं, तो उस हिसाब से उसका रेट भी डिफरेंट है। ये आपको सात आठ सौ रुपये में मिल जाएगी, बारह चौदह सौ रुपये में भी मिल जाएगी, दो हज़ार रुपये में मिल जाएगी, पच्चीस सौ रुपये तक रेट्स मैंने इसके लिए हैं। और लाहौर तो शाह आलम मार्केट से आसानी के साथ मिल जाती है। कराची की मार्केट जो है गुल प्लाज़ा है, वहाँ से आपको मिल जाएगी। अगर आप कराची रहते हैं तो आपको आइडिया होगा कि गुल प्लाज़ा किस जगह पे है। मुझे इसकी एग्जैक्ट लोकेशन का नहीं पता, लेकिन रिसर्च से मुझे ये पता चला कि गुल प्लाज़ा से ये मशीन आपको आठ सौ से हज़ार रुपये में मिल जाएगी। तो इसके अलावा हमें चाहिए होंगे स्पाइसेस, मसाले।
आप कोशिश करें कि दो तीन फ्लेवर बना लें मसालों के। अगर आपको ख़ुद को फ्लेवर बनाने नहीं आते तो मसालों वाली अगर कोई अच्छी शॉप आप ढूंढ लें जहाँ से मसाले मिलते हैं तो वो आपको फ्लेवर भी बना के दे सकते हैं। आप उन्हें बता दें कि मुझे फ़लाँ फ़लाँ फ्लेवर्स चाहिए, कस्टमर से पूछ लें कि हाँ भैया आपको कौन सा फ्लेवर चाहिए, उस हिसाब से उसको फ्लेवर लगा के उसको दे दें। मेरा नहीं ख्याल कि कोई चीज़ इसमें रह गई होगी, फिर भी मज़ीद अगर कोई चीज़ रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैंने अपने हिसाब से जो भी था मेरे माइंड में इस वक्त वो मैंने बता दिया है। ठीक है, इसमें तकरीबन आपका बीस से पच्चीस हज़ार रुपये मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट है और बिज़नेस बहुत पोटेंशियल वाला है। अभी आप इसको स्टार्ट ले सकते हैं, तो स्टार्ट लीजिए, अल्लाह का नाम लीजिए। इसके अलावा आपके साथ एक और बात शेयर करना थी कि मैंने एक चैनल स्टार्ट किया है व्लॉगिंग का, जिसमें मैं डिफरेंट यूट्यूबर्स के साथ कोलैब कर रहा हूँ और इस तरह के डिफरेंट मज़े मज़े के वीडियोस आ रहे हैं। तो अगर आप ने वो चैनल अभी तक नहीं विज़िट किया तो यहाँ पे एक पट्टी आ रही होगी, उस पर जाइए और उस चैनल को भी विज़िट कर लीजिए। पसंद आए तो उसको कर लेना सब्सक्राइब, नहीं पसंद आए तो ना करना, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। वीडियो ये पसंद आई है तो इसको लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं किसी अच्छे से नए Business Idea के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।